मेरठ में एसटीएफ की टीम ने एक बार फिर छापेमारी करके हथियार फैक्ट्री का बड़ा खुलासा किया है। अहम बात यह है कि इसी हथियार फैक्ट्री से पश्चिम उत्तर प्रदेश के बड़े गैंग्स और दिल्ली में हथियारों की सप्लाई की जा रही थी। मौत का सामान तैयार करने वाले यह लोग पाँच हजार में तमंचा, पच्चीस हजार में रिवॉल्वर और तीस हजार में पिस्टल बेचते थे। एसटीएफ की टीम ने दो अपराधियों को रंगे हाथ गिरफ्तार किया है। दरअसल मेरठ के थाना नौचंदी क्षेत्र में एसटीएफ की टीम ने छापेमारी की है। छापेमारी के दौरान एक घर में हथियारों की फैक्ट्री चलती हुई मिली है, जहां से तीन तमंचे, बत्तीस बोर, दो रिवॉल्वर, सत्रह तमंचे और तीन पिस्टल समेत भारी मात्रा में अधबने हथियार भी बरामद हुए हैं। एसटीएफ की छापेमारी के दौरान दो आरोपियों को भी रंगे हाथ गिरफ्तार कर लिया गया। गिरफ्तार किए गए शख्स रईस मुल्ला और शमशाद है। आपको बता दें कि रईस मुल्ला कुख्यात हथियार तस्कर है, जो हथियारों की तस्करी के मामले में पहले से भी दिल्ली में गिरफ्तार हो चुका है। एसटीएफ की टीम ने हथियारों का जखीरा और आरोपियों को नौचंदी पुलिस के सुपुर्द कर दिया है। बड़ी बात यह है कि इससे पहले भी नौचंदी थाना लिसाड़ी गेट में हथियारों की फैक्ट्री पकड़ी जा चुकी है, लेकिन उसके बावजूद भी स्थानीय पुलिस अपनी कुंभकर्ण की नींद में सो रही है। पहले भी दिल्ली पुलिस ने छापेमारी करके तहखाने में चल रही हथियार फैक्ट्री का बड़ा खुलासा किया था, जिसके बाद अब एसटीएफ ने फिर एक बार हथियार फैक्ट्री का भंडाफोड़ किया है। INBCN NEWS के लिए मेरठ से राशिद खान की रिपोर्ट।